तो ये है जी सीमाएं ये है बंगलादेश का बोर्डर ये देखे और ये है भारत के और ये है रेलवे लाइन जो कि वहाँ ट्रेन खड़ी है वो वहाँ से चलेगी और बंगलादेश में एंटर करेगी और ये शीवम्त बंगलादेश में चलाई गया है इसको अब मुझे लाना पड़ेगा इधर आजा तो इंडिया में आजा हाँ इंडिया में जल्दी आजा आगया वेल्कम वेल्कम शिवाम वेल्कम चलो जी अब हम एक वार फिर सफर चुरू करते हैं और चलते हैं पंगिला देश बॉर्डर के तरह लोगजा बॉर्डर के शिरे प्राइब जाना प्राइब लॉर्डर का शिया आजा है माम जाने रेडियो में वोलोओ फोखली ओमें कवरगर में एप्रेंडसे जाते हों कि पर कहीं इस अब खेंड़ीयों कि नम्दीन ही लगा रखी है यहां तिल बहुत होता है और लोग क्या करते हैं तिल काटके सडकों पर बिछा देते हैं और जैसे ही गाड़िया आती जाती हैं उनके टाइरों से पुचल के जो बीज निकलता है फिर उसको इकठा कर लेते हैं और फिर तेल निकालते हैं जो की बहुत ही सुपर क्वालिटी का तेल होता है यह देखिए बिछा दी है यह फूरा तिल बिछा रखा रखा है जड़कों यह फिर हम सिमा सुक्षावल में आगे हैं और यह विल्कुल बॉर्डर के पास है अब लादेश के तो बस अभी मैं यहीं बंद करती हूँ और हम बॉर्डर देखे हैंगे जो पूरा यह बडर पहिं बाठे हैं फरा सामने जो फैंसिंग दीख रहें है वह लास्ट इंडिया पध्ली तरव बंग्लादेश शुरू हो जाता है ऑब हम आगे हैं लाच पोर्स्ट ओप बिछ्प ओट बिचलिफ वेंसिक दिखाई दे रही है, वो बंगलादेश बोर्डर की सेंसिंग है और इसकरव बंगलादेश इसकरव इंडिया है, तो हम इस पोस्त को जाके देख लेखते हैं यह बोर्डर का नक्षा बगेरा है और आगे जीरो पॉइंट है वहां तक हम जाएंगे तो अभी हम चलते हैं और केमपेस बहुत सुन्दर है, हराबरा केमपेस है और आम तो पकपक के ऐसे गिरने को हो रही है कर दो से दाइजार के बीच में इन आउट होता था सर, पसेंज़ आच्छा है, और कोविट से फैले सर, देली को और कोविट के बाद सर, फिर थे देदेरे का यह कम हुआ, सिर्फ मेडिकल वीजा था सर, यही लागू था सर यहां, और कोई वीजा निन था सर, अभी आपी यही लोगाँ इदर से, जी में यही आज़न यहां पर साथी सुधिया हूँगर, यही अपस में, सदिश्धिया में और इसमें खुंना में, बिलकुल कुछ इसो प्रुछ्टा, को हरा देखिया सामने, ऑन सब्सक्राइamba हपर दिया कोई बाता हो ही इसका ड़ना ख़ोगा रोप ऑलो नहीं पारश पुल्टार लो सादकी इससे है कि चेखे कुछ दिखेंग लेती से, टरभ तर पासपोर्ट चेक नहीं होती दिंघूट कर दो update, गारे wat कमें कर दिखेंग उन अद पैसपोर्ट कि देखिए कर ले थ्कुर्द howdy his website में बेना रहें sir, 1 April में रूप में और पी अपने सरint चीब तर्फ बिचमे डीया गाड़ का है। वर किनमें तो गाड़ी आप डाउन करती है। यह जो फैंशीं के बिचमें पीच में सर यह वहाँ से 0-5 तक से करिए अर्ट सो मित रहे पड़ता है। वो इसको चैक करके चोड़ जेते हैं यहां आजाती है। है यहां और पी एफ और बीस फिस्की ज्वाइंट चेकिंग अविसरा है ज की है इस चीकिन करते हैं जै कि अधरेंट्ष नैस निया फज़ते लिगेंग करें है जुख डर्स्मा पर स्टिचनि वो सामदी बना रेल्च डरीया लेश्टिशंग अश्चा अचा है लाश्क ने तो इसमें तो कोई बाउंडरी नहीं है तो अपने अपने किसान अपस में बाते करते रहते होंगे जो सामने एक बिल्डिंग दीख रही है वो बंगलादेश का दर्शना स्टेशन है रेलवे स्टेशन और यहां से वहां पिछे से कस्टम ड्यूटी भुगत आके और इस रोल रोल आके और वहां उस स्टेशन से अपने कंट्री को चले जाएंगे कितने वजे की ट्रेन है चार-कार शाड़े चार बात मिलेगा और कहां तक जाएगी ओओ कां जाओगे आप तो यह तो बंगलादेश जा रहे हैं पिर ने बंगलादेश से आए हैं माजदा जाएंगे तो कौन रहता है माजदा में माजदा किया से आए हैं अब बारी तो ही जाए हैं अच्छ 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 यह बेटा आपका और वो गये हैं उनकी ट्रेन जाएगी उदर वो जाएंगे बंगलादेश जाएंगे हां अच्छ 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 ऑस्पिटल वगैरा दिखाने इधर इंडिया में आते हैं कैलकटा तक जाते हैं है यह वह एक्षु में आशी पार्सन लोग डफ्टर देखाने के लिए आते हैं इंडिया साइड में यहां पर लगबख हिंदू है और यह बंगलदेश्वाले साइड से मुस्लिम है मस्जिद में से अवाज आ गई है नमाज पढ़ने की मा मेरी बी लेलो duas है किया लेलो फोटो चलो मैं शिवियम की फोटो ले लेती हूं और फिर चलते हैं वापीस ममा बंगलादेशी ड्रैसमें के बंगलादेश यूरत यह यहsınız इस तुरफ बांगलादेश है और इस तरफ इंडिया और यह ठै यह रख के बंग्लादेश का है यह ठेम बंगलादेश है यह ए ट्रेन की पैदर रिच मैं त्रह ट्रफ nós भर रहे है यह पिलर लगार है इसमें से यह सिंबल के रहा है कि इस तरफ वाला बंगलादेश है और उस तरफ लिख रखाया है इंडिया ये शीवम और ये बोर्डर पे खड़े हैं और इधर आके हम दिखाएं तो ये आ गया है हमारा इंडिया और वो बंगलादेशी अपने खेतों में काम कर रहे हैं दान लगाएंगे और पता नहीं क्या धड़ुका सा ले रखा है अलगी मशीनरी है उनकी वो करने के लिए कद्दू करने के लिए अलगी मशीन है उनके पास ट्रेक्टर नहीं है एक ऐसे इंजन सा है सिरफ और पिछे एक इंसान बैठा है वो धान लगाने के लिए जमीन तयार कर रहा है और यहां ये लगा चु चलते हैं वापिस और धन्यवाद ब्लोग देखने के लिए और मैंने आपको इंडिया और बंगलादेश दोना दिखा दिया है और अफसरों को बाई किया और चल पड़े हम अगले पड़ाव की हो है